Everyone, welcome to Sarika Kumar recipes channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी दही भल्ले की Recipe शेयर करने वाली हूँ। ये Steamed Dahi Bhalle हैं, इसको मैंने फ्राई नहीं किया है। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी Recipe है। और अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। तो आइए बनाते हैं। इसके लिए मैंने एक छोटी कटोरी मूंग की दाल ली है और इसको पाँच छः घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था। और देखिए पाँच छः घंटे भीगने के बाद इस तरह से ये दाल जो है वो फूल जाती है काफ़ी और इसको अब एक जार में हम डाल देंगे। आप ध्यान रखें कि इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है हमने, सिर्फ जार में हमने दाल को ही डालना है, क्योंकि अच्छे से भीगी हुई है तो बहुत आसानी से ये पिस जाएगी। और साथ ही इसमें डाल देंगे आधा इंच अदरक बारीक कटी हुई। इस तरह से बारीक काट कर डालेंगे तो ये अच्छे से churn हो जाती है। और साथ ही इसमें डालेंगे एक हरी मिर्च, उसको भी एकदम बारीक बारीक काट लेंगे और इस तरह से डाल देंगे इसमें। और देखिए अब इसको ऊपर ढक्कन लगा देंगे और churn कर लेंगे मिक्सी में। और देखिए मैंने churn कर लिया है और एकदम स्मूथ हमें मिक्सचर चाहिए। देखिए अच्छे से एकदम स्मूथ मिक्सचर जो है वो रेडी है। अब इसको एक बॉल में निकाल लेंगे इस तरह से। अब इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। हमने इसमें कोई और मसाले ऐड नहीं करने हैं, सिर्फ नमक डालना है और बहुत अच्छे से नमक डालने के बाद इसको इस तरह से मिक्स कर लेना है। देखिए अच्छे से इसको अच्छे से चला लेंगे। अब इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच Eno. आप ध्यान दें कि Eno आपने नॉन फ्लेवर्ड वाला लेना है, जो ब्लू कलर का Eno आता है, आप कोई और फ्लेवर्ड वाला Eno ना डालें। और इस तरह से डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और Eno डालने के बाद हमने मिक्सचर को बिल्कुल भी रखना नहीं होता है, इसको फटाफट से हम स्टीम होने के लिए डाल देंगे। देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। ये मैंने Idly के सांचे लिए हैं और इसको अच्छे से मैंने ग्रीस कर लिया है। और इस तरह से अब मैं ये सारा मिक्सचर डाल दूँगी इसमें। जिस तरह से हम Idly को बनाते हैं उस तरह से ही हम इसमें दही भल्ले बनाएंगे। और देखिए इस तरह से ये डाल देंगे। और अब इसमें थोड़ी सी किशमिश डाल रही हूँ बीच में। इस तरह से आप चाहें तो काजू, बादाम जो भी आप डालना चाहें आप डाल सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स। और इसको इस तरह से ऊपर से बंद कर देंगे ताकि नज़र ना आए। और इस तरह से इसको बंद कर देंगे। और कुकर में मैंने डेढ़ गिलास पानी डालकर उसको गर्म कर लिया था। अब इसको स्टीम करने के लिए रख देंगे छः से सात मिनट के लिए। और देखिए उसको निकाल लेते हैं और देखते हैं। देखिए कितने बढ़िया हमारे जो भल्ले हैं वो स्टीम्ड हो चुके हैं। देखिए इस तरह से इसको हल्का सा पहले ठंडा होने देंगे और एक नाइफ़ की हेल्प से बहुत ही इजीली ये ऊपर से निकल जाएंगे।
देखिए इस तरह से मैंने इनको अलग कर लिया है और देखिए सारे भल्ले हम बहुत ही सॉफ्ट हैं, ये बहुत ही सॉफ्ट इस तरह से देखिए आपको लग रहे होंगे देखने में। और सारे भल्ले मैंने इस तरह से निकाल लिए हैं और अगर आपने इसको अभी सर्व करना है तो आप डायरेक्ट इसको दही में डाल दीजिए और अगर आपने इसको नेक्स्ट डे यूज़ करना है तो पहले इसको हल्का सा गर्म पानी में निकाल के फिर आप इसको दही में डालेंगे। और देखिए मैं इसको सर्व करूँगी अब। इस तरह से इसको प्लेस करेंगे एक प्लेट में। और इसको जब आप टेस्ट करेंगे, आप इसे खाएँगे तो आपको बिल्कुल नहीं लगेगा कि ये दही भले स्टीम्ड हैं, फ्राइड नहीं है। बिल्कुल वही टेस्ट आएगा और बहुत ही टेस्टी है ये। देखिए इस तरह से इसको प्लेस कर लेते हैं। और अब इसमें डालेंगे ऊपर से दही। दही में मैंने हल्की सी चीनी मिक्स की है। आप चाहें तो ऐसे भी डाल सकते हैं। देखिए इस तरह से ऊपर से अच्छे से हम दही डाल देंगे। और अब इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ा सा भुना हुआ जीरा जो इसमें बहुत ही अच्छा लगता है। थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे ऊपर से। मसाले हम अपनी चॉइस के डाल सकते हैं। और देखिए अब इसमें डालेंगे Amchoor ki chutney. देखिए इस तरह से अमचूर और इमली की चटनी डालेंगे। और साथ ही इसमें डालेंगे धनिया और पुदीने की चटनी। देखिए बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये दही भल्ले। और अब इसमें डालेंगे थोड़े से अदरक के जूलियंस, इस तरह से लंबी लंबी अदरक काट के और थोड़ी सी हरी मिर्च डालेंगे। थोड़े से अनार के दानों से ऊपर से गार्निश करेंगे और लीजिए रेडी हैं दही भल्ले। बहुत ही हेल्दी, नो ऑयल, कोई ऑयल यूज़ नहीं किया है इसमें और बहुत ही टेस्टी हैं। तो आप ज़रूर ये Recipe देखिए कितना सॉफ्ट लग रहे हैं देखने में। ज़रूर ये Recipe आप ट्राई कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। तो मिलती हूँ आपसे अपनी एक नई Recipe में। Thank you.